जय हिंद बच्चों। तो लेकर आ चुका हूं मैं आप लोगों के लिए Class 10 Mathematics से आपके पास वन शॉट के सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं linear inequation. फटाफट देख लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए, और अगर आप लोगों को मालूम हो तो पता चलेगा ग्रेटर देन है, ये इक्वल लेस देन है, और ये ग्रेटर देन इक्वल टू है, और ये लेस देन इक्वल टू है। इनको हम इनइक्वालिटी के साइन के नाम से जानते हैं, है ना। अभी तक तो आप लोग डिस्कस कर रहे थे चीज़ों को इक्वल टू से रिलेटेड, इधर उधर कर रहे थे सारी चीज़ें, राइट। अब हम इनइक्वालिटी की बात करेंगे। इनइक्वालिटी में ऐसे डिस्कस करते हैं, जैसे मैंने बोला कि three is greater than two, तो जिधर ये मुंह खुला हुआ रहता है वो बड़ा के और इंडिकेट करता है, तो इसका मतलब है जो तीन है वो दो से क्या है, बड़ा है। अच्छा, अगर मैं ऐसा बोल दूं x is greater than और इक्वल टू टू, इसका मतलब ये है ये जो x है वो दो से तो बड़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये भी है कि x की जो वैल्यू है दो भी हो सकता है, मतलब दो के इक्वल भी, ये इक्वल टू को इंडिकेट करता है, इसके इक्वल भी हो सकता है वैल्यू, राइट। तो ये कहानी आपके पास ग्रेटर देन और इक्वल टू, जैसे ग्रेटर देन की कंडीशन बताए वैसे आपके पास सेम सेम आपके पास लेस देन भी हो सकता है। जैसे मैंने बोला two is less than three, चलो सही बात है। मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ x is less than और इक्वल टू टू, इसका मतलब जो है x की वैल्यू जो है वो दो से कम है और साथ में दो भी है। आई ना बात समझ में, ठीक है। तो ये कहानी होगा आपके पास सिंपल कंसेप्ट की। आपको एक चीज बता दें, इनइक्वालिटी में जैसे हमने बोला कि यहाँ पे टू है और इक्वल टू में भी टू है, तो अगर आप चाहें तो दोनों तरफ मान लीजिए कोई भी नंबर लेट से फाइव लिया, अगर आपने ऐड कर दिया तो आप मुझे बताइए कि क्या इस पे कुछ फर्क पड़ेगा, क्या कुछ फर्क पड़ेगा? ये भी सेवन का सेवन, अभी भी ये इक्वल है। तो ये तो इक्वालिटी के साथ तो आपको कंसेप्ट मालूम है कि भाई इक्वल में अगर कोई भी चीज़ें हम प्लस माइनस करते हैं तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है। <clears throat> ठीक उसी तरह आपके पास इसमें भी ऐसा ही है, इनइक्वालिटी में भी सेम कंडीशन है। जैसे आपने बोला two is less than three, अच्छी बात है भाई, दो जो छोटी है तीन से तीन बड़ी है, तो अगर आप दोनों तरफ फाइव ऐड कर दे तो two plus five less than three plus five, still आप देखेंगे ये सेवन बनेगा, ये एट बनेगा, स्टिल ये क्या है, ट्रू है। अभी भी इस पे कुछ भी फर्क जो है वो नहीं पड़ा है। आई ना बात समझ में, ठीक है। तो कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है, चाहे वो इक्वल टू का साइन हो या फिर इनइक्वालिटी का साइन है। अगर आप चीज़ें प्लस कर देते हैं या फिर माइनस कर देते हैं, प्लस और माइनस की बात कर रहा हूँ भाई, ध्यान रहे इस चीज़ का। अब मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ इस वीडियो का, ठीक है। अगर आपके पास, अगर आपको मालूम है कि मान लेते हैं थ्री is greater than to, जो कि ट्रू है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। अच्छा, अब हम आपसे कहते हैं कि अगर मैं इसको किसी भी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर दूं या फिर डिवाइड कर दूं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं मैं, अच्छे समझिएगा। अगर मैं इसी नंबर को किसी भी नेगेटिव नंबर से, दोनों तरफ, दोनों साइड, ठीक है ना, मल्टीप्लाई कर दूं या फिर डिवाइड कर दूं, लेट से सिंपल एग्जांपल लेते हैं माइनस वन का, ठीक है। तो माइनस वन से अगर मैंने इसको मल्टीप्लाई किया तो माइनस वन मल्टीप्लाई थ्री, फिर यहाँ से माइनस वन मल्टीप्लाई टू, इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस का थ्री आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस का टू आएगा। अब आप मुझे बताएं कि ये बड़ा है या ये बड़ा है, Which one is greater? तो you will say sir minus two is greater. तो ये वाली साइन पहले थ्री की तरफ इंडिकेट कर रहा था, अब ये इधर इंडिकेट करेगा। ये जो साइन होगा वो रिवर्स हो जाएगा whenever you will multiply by a negative number और you will divide by a, uh, या by a negative number. Multiply और डिवाइड, इन दोनों का केस में आपके पास क्या हो जाएगा, इनइक्वालिटी का जो साइन है वो आपके पास रिवर्स हो जाएगा। बताइए ये कंसेप्ट क्लियर हुआ? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके पास यही है कि अगर हम किसी भी इनइक्वालिटी को नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं तो उसका जो, आ, रिवर्स, जो इनइक्वालिटी का साइन रहता है वो आपके पास क्या होता है, रिवर्स हो जाता है। बताइए किसी तरह की कोई दिक्कत समझ में आई ना बात? डन है। चलिए आगे की बात करते हैं। एक बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन लिया हुआ यहाँ पे, और इससे भी, इसको भी सॉल्व करने से पहले हम और भी ज़्यादा सिंपल सा एक, अ, क्वेश्चन उठाते हैं। जैसे मैंने बोला आपके पास कि टू एक्स माइनस का थ्री है, ठीक है ना, टू एक्स माइनस का थ्री है और वो आपके पास ग्रेटर है फाइव, तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो सिंपल सा देखिए, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो भी वेरिएबल होंगे उसको एक तरफ कर लेना है। यहाँ पे वेरिएबल की अगर आप बात करते हो तो एक ही तरफ है, बहुत अच्छी बात है ये। उसके बाद आपका काम है कि वेरिएबल को छोड़कर, वेरिएबल के साथ वाला जो नंबर है उसको भी छोड़कर, उसके अलावा जो प्लस या माइनस में अगर कोई न्यूमेरिक वैल्यू है तो पहले आप उसे गायब करने की कोशिश करें। तो आप मुझे बताइए कि यहाँ से, यहाँ से ये जो माइनस का थ्री है वो कैसे गायब होगा? यही आपके पास न्यूमेरिक वैल्यू एक्स्ट्रा में, क्योंकि यहाँ से एक्स की वैल्यू चाहिए थी, इसको हम अभी एज it is छोड़ेंगे, ठीक है ना। तो आप क्या करें, दोनों तरफ थ्री ऐड कर दें। आप ऐसे लिखेंगे two x minus three plus three और इधर भी फाइव में प्लस थ्री कर दिया, दोनों तरफ हमने थ्री ऐड कर दिया। इससे क्या बेनिफिट मिला, ये कट जाएगा, यहाँ पे बचेगा टू एक्स और यहाँ पे आपके पास हो जाएगा एट, फाइव थ्री एट बन गया। अब उसके बाद आपको यहाँ से x की वैल्यू निकालनी है। अब x के साथ जो भी न्यूमेरिक वैल्यू होंगे हम उससे गायब करने की कोशिश करेंगे। तो वो कैसे गायब होगा, अब टू से डिवाइड कर दे दोनों तरफ। तो अगर आपने टू से दोनों तरफ डिवाइड कर दिया, ये वाली चीज़ें लिखनी होती है, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको, साइड में लिख दीजिएगा एडिंग थ्री बोथ साइड्स, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा dividing by two both sides, इस टाइप की चीज़ें। यहाँ से ये कट जाएंगे तो आपके पास x बचेगा, ये ग्रेटर देन, इससे ये कट जाएगा तो क्या आ जाएगा आपके पास फोर आ जाएगा। बताइए किस तरह की दिक्कत मेरे हिसाब से तो नहीं आनी चाहिए। तो x की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन क्या आ गई, फोर। तो आपसे सॉल्यूशन सेट पूछ सकता है और कंडीशन गिवन होगा कि ये किससे बिलोंग कर रहा है, लेट से नेचुरल नंबर से। किससे बिलोंग कर रहा है, नेचुरल नंबर से। x और ये वाला सिंबल होता है बिलोंग्स टू, बिलोंग्स टू का मतलब एन यहाँ कैपिटल है, वो नेचुरल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। बिलोंग्स टू का मतलब सिर्फ उसी से रिलेटेड होगा, नेचुरल नंबर से। तो यहाँ पे x is greater than four है, तो चार से बड़े वाले नेचुरल नंबर से लिख दीजिए। तो सेट ऐसे बनाना है आपको, ये वाला सेट हो गया और ये वाला आपके पास दूसरी तरफ का। तो x ग्रेटर देन फोर मतलब वो फाइव होगा, सिक्स होगा, सेवन होगा, एट होगा, नाइन होगा और रुकेगा ही नहीं, कोई कंडीशन ही नहीं है रोकने का। तो ये आपके पास सॉल्यूशन सेट हो गया। बताइए किस तरह की कोई दिक्कत? ये बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट की बात कर ली हमने।
आइए क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कि ये है, ये भी बिल्कुल सिंपल ही क्वेश्चन है, लेकिन अगर आप इसमें नोटिस करेंगे तो एक इनक्वालिटी का साइन यहाँ पे है और एक इनक्वालिटी का साइन यहाँ पे है। और जब भी आपके पास दो इनक्वालिटी के साइन आते हैं तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ बच्चों को, बताता हूँ मतलब कि कभी भी उनको एक साथ सॉल्व मत करना। थोड़ी सी आप लोगों को अभी इनिशियल स्टेज है तो उतनी ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसे आप दो पार्ट में डिवाइड कर दें। एक इनक्वालिटी के लेफ्ट राइट वाला ले लें, मतलब पहला क्वेश्चन ये हो गया, तो इसको आप अलग से लिख लें, two x minus five less than equal to five x plus का फोर। पहले आप सबसे पहला काम आपका यही है। फिर दूसरे इनक्वालिटी और ले लें आप, दूसरा इनक्वालिटी कौन सा बन जाएगा, ये वाला इनक्वालिटी है, तो इसके पहले वाला ये हो गया और इसके बाद वाला ये हो गया, लेफ्ट वाला और राइट वाले नंबर्स आपको लेने हैं और कुछ नहीं। तो आपके पास दूसरा क्वेश्चन बन गया, तो इधर आप लिख लेंगे फाइव एक्स प्लस का फोर लेस देन इलेवन, और एक्स यहाँ पे बिलोंग कर रहा है रियल नंबर से। हमेशा आपको यहाँ पे ग्राफ में भी रिप्रेजेंट करना होता है, जैसे कि अगर हम बात करते हैं इस वाले क्वेश्चन की, अगर हम बात करते हैं इस वाले क्वेश्चन की, तो नेचुरल नंबर को फाइव से स्टार्ट करके आगे रियल नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना होता है। तो आप उसको क्या करेंगे, कुछ इस तरह से लिख देंगे। ये मान लेते हैं रियल नंबर लाइन हो गया, यहाँ मानते हैं जीरो है, यहाँ वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ फोर है, यहाँ फाइव है, यहाँ सिक्स है, यहाँ सेवन है, यहाँ एट है, यहाँ नाइन है, यहाँ टेन है, और ये चलता रहेगा, ये रुकेगा नहीं। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे फाइव दिखाना है तो फाइव को दिखा दिया ऐसे करके डार्क करके, क्योंकि ये फाइव और सिक्स के बीच वाले नंबर नहीं है, सिर्फ फाइव है इसीलिए। फिर आपके पास सिक्स है, फिर आपके पास सेवन है, फिर आपके पास एट है, फिर आपके पास नाइन है, फिर आपके पास टेन है। फिर आप एरो लगा दें और बोल दें डॉट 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 डॉट, क्योंकि ये रोक नहीं रहा है। तो यहाँ से आइडिया लग जाएगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। ये तो नेचुरल नंबर था इसलिए। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे रियल नंबर्स की, ठीक है ना, रियल नंबर्स की। तो खैर अभी हम पहले एक्स की वैल्यू पे कंडीशन देख लेते हैं क्या है, उसके बाद हम नंबर लाइन की बात करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले ये वाले को हम सॉल्व कर देते हैं। तो अगर आप इसको सॉल्व करने जाएंगे तो आप देखेंगे इसमें वेरिएबल ना दोनों साइड है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप जरूर कीजिए, ठीक है ना, जिसमें वेरिएबल दोनों तरफ हो और जिसमें दो दो इनक्वालिटीज हो, इसी टाइप के क्वेश्चन आपके पास आने वाले हो, और जिसमें फ्रैक्शन में वैल्यूज गिवन हो वो गारंटी के साथ, और मिक्स्ड फ्रैक्शन वाले तो और <laughs> मतलब समझ रहे हैं। सबसे पहले बिल्कुल बेसिक बताया, फिर ये लेवल टू कह दीजिए, फिर लेवल थ्री आएगा, फिर लेवल फोर, उसके बाद खत्म, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो इसमें कहा जाता है कि ऐसा कुछ है तो वेरिएबल को एक तरफ कर दीजिए, तो ये वाला चीज़ और ये वाली चीज़ एक तरफ लाने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं हमेशा वेरिएबल को लेफ्ट साइड रखना चाहता हूँ, मैं आप राइट साइड रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, फाइव एक्स दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, तो ऐसा लिख दूंगा टू एक्स माइनस फाइव में माइनस का फाइव एक्स कर दिया। अब इसका क्या बेनिफिट मिलेगा मुझे, बेनिफिट मिलेगा राइट हैंड साइड से फाइव एक्स और फाइव एक्स कैंसिल हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो राइट साइड से तो वेरिएबल हट गया, लेकिन लेफ्ट साइड में आ जाएगा। इससे इसको प्लस माइनस करेंगे, माइनस का थ्री एक्स आएगा और ये minus five less than equal to यहाँ पे आ जाएगा आपके पास फोर। उसके बाद आपको तो मैंने क्या बताया, इस वाले को कौन से नंबर को हटाना है, वेरिएबल वाले को नहीं पहले, ठीक है ना। इसको उड़ाइए तो प्लस फाइव करिए दोनों तरफ, ये हो जाएगा माइनस का three x minus five plus का five less than equal to four plus का फाइव। बताइए किस तरह की कोई दिक्कत, ठीक है। चलिए तो ये आ गया माइनस का थ्री एक्स, इससे ये उड़ा देंगे, ये लेस देन इक्वल टू चार और पाँच क्या आ गया आपके पास नौ। उसके बाद का क्या काम है, हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना। हमें क्या करनी है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करेंगे, थ्री से नहीं, नेगेटिव थ्री से हमें दोनों तरफ डिवाइड करनी पड़ेगी। एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर नेगेटिव थ्री से दोनों तरफ डिवाइड करते हैं तो ये जो इनक्वालिटी का साइन होती है वो रिवर्स हो जाती है। अब यही तो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया मैंने आप लोगों को पूरे वीडियो का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि जब भी अगर आप किसी भी नंबर को इनक्वालिटी वाले इन इक्वेशन को नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड करते हैं, यहाँ पे डिवाइड कर रहा हूँ मैं माइनस थ्री से, तो जो इनक्वालिटी का साइन है वो रिवर्स हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो इससे ये कट तो जाएगा, एक्स बच तो जाएगा, लेकिन ये उलट जाएगा ट्रिंग करके, ठीक है। इससे इसको डिवाइड करेंगे तो माइनस का थ्री आएगा। तो ये पहली वाली कंडीशन को अभी हमने सॉल्व किया हुआ है, ठीक है ना, पहली वाली कंडीशन को सॉल्व किया हुआ है। आइए दूसरे की बात कर लेते हैं, ये तो और ज़्यादा आसान हो गया आप लोगों के लिए। यहाँ से अगर हम निकालते हैं एक्स की वैल्यू तो माइनस फोर कर देंगे दोनों तरफ, है ना, तो इलेवन दोनों तरफ माइनस फोर करा, यहाँ से ये वाला कट जाएगा, ये इधर बचेगा फाइव एक्स, ये लेस देन इधर कट जाएगा सेवन आ जाएगा। एक्स की वैल्यू दोनों तरफ फाइव से डिवाइड कर दीजिए, इक्वेशन छोटी हो जाएगी, एक्स की वैल्यू भी आ जाएगी सेवन पॉइंट फाइव। आप चाहें तो इसको डेसिमल ला सकते हैं, तो कितना आएगा वन पॉइंट फोर आ जाएगा, है ना, वन पॉइंट फोर। तो चलिए देखिए यहाँ पे अगर आप देखें तो एक्स पे दो कंडीशन है, एक तो है कि वो माइनस थ्री से ग्रेटर है, तो आप अब आप नंबर लाइन पे आए और आपको चीज़ों अब जो आपके पास चीज़ें हैं वो समझ में आ जाएंगे, ठीक है ना। तो अगर आप इनको चाहें तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, बीच में लिख दें एक्स, ठीक है ना, और एक्स की तरफ यहाँ पे मुंह खुला हुआ है तो इधर मुंह खोल दिया, ग्रेटर देन इक्वल टू और माइनस थ्री है। यहाँ पे नंबर की तरफ मुंह खुला हुआ है तो नंबर की तरफ मुंह खोल देंगे इस तरह से। तो यहाँ से एक्स पे कंडीशन पता चल गई हमें कि वो माइनस थ्री से ग्रेटर देन इक्वल टू है और वन पॉइंट फोर से लेस देन है। तो अब आप नंबर लाइन पे इसको चाहें तो रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे रियल नंबर बोला है तो अब आपकी रिप्रेजेंटेशन कुछ अलग तरह से होगी, ठीक है ना। ये रही, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जीरो, ये माइनस का वन, ये माइनस का टू, ये माइनस का थ्री, ये माइनस का फोर, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और सो ऑन, ठीक है। चलो अब इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे देखते जाना बड़े प्यार से। सबसे पहले बोला माइनस थ्री है और ये देखिए इक्वल टू का साइन लगा है तो मतलब इसको डार्क कर देंगे इस तरह से कि यहाँ से तो शुरू हो रहा है, और क्योंकि रियल नंबर बोला जाता है तो ये वाले बीच वाले, इनके बीच वाले नंबर भी इंक्लूड होते हैं, तो इनको भी आप डार्क करते जाएंगे इस तरह से। अच्छा कहाँ तक जाएंगे, वन पॉइंट फोर तक, वन पॉइंट फोर तक, तो वन पॉइंट फोर लगभग यहाँ पे आ रहा है। अच्छा इस वन पॉइंट फोर में अगर आप नोटिस करें तो इनक्वालिटी, सॉरी ये इक्वल टू का साइन नहीं है, इक्वल टू का साइन नहीं है तो आप यहाँ पे इसको बड़ा करके दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को।
और इसको थोड़ा सा छोटा करके दिखाता हूँ। तो यहाँ तक आ जाएगा ना 1.4, यहाँ तक आ जाएगा 1.4, फिर यहाँ पे इस तरह से आप गोला मार देंगे इस तरह से। और ध्यान रहे इसको आप डार्क नहीं करेंगे। क्यों डार्क नहीं करेंगे? क्योंकि यहाँ पे आपके पास इक्वल टू का साइन नहीं था इस साइड, यहाँ पे इक्वल टू का साइन था, तो आपने यहाँ पे देखा हमने पूरा बिल्कुल बढ़िया डार्क कर रखा है, गोला मार रखा है, है ना। तो ये रिप्रेजेंटेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान दीजिएगा। कोई भी आपके पास इनइक्वालिटी का क्वेश्चन आएगा आपके पेपर में, अच्छा एनालिसिस तो किया ही नहीं हमने इस चैप्टर का, इस चैप्टर में से थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन कंफर्म है, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन कंफर्म है और एक ही क्वेश्चन कंफर्म है और ज़्यादा कुछ कंफर्म नहीं है, तो तीन नंबर पक्के हो जाएंगे। एक क्वेश्चन आएगा जिसमें सॉल्यूशन सेट निकालने के लिए दिया जा सकता है और साथ में आपके पास ग्राफ में रिप्रेजेंट करने के लिए जा सकता है, बस ऐसे नंबर लाइन पे, not only not कि बहुत ज़्यादा ग्राफ तगड़े वाले, बट इस टाइप का, ठीक है। अब देखिए ये वाले क्वेश्चन, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस पूरे वीडियो का, और इसी टाइप का ही आपके पेपर में क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। डिजिट चेंज होंगे, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, बट कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम, इसी तरह से चीज़ें होंगी। अगर कहीं पे मिक्स्ड फ्रैक्शन वाला नंबर है तो सबसे पहले उसको तोड़ दो, छः दूनी बारह पाँच सत्रह, तो माइनस का सेवनटीन अपॉन में सिक्स, ठीक है, लेस देन। आप चाहें तो इनको एलसीएम ले लें, तो एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, सिक्स आ जाएगा, टू थ्री जा, यहाँ आ जाएगा थ्री माइनस थ्री टू जा फोर एक्स, सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है ना, सबसे बेस्ट रहेगा। प्लस माइनस में हो तो इस तरह से एलसीएम ले लें, काम बन जाएगा आप लोगों का। इतना करने के बाद आपको मैंने बता ही रखा, जब दो इनक्वालिटी होते हैं तो उसको अलग अलग सॉल्व करते हैं हम। तो चलो भाई अलग अलग सॉल्व कर देते हैं। तो पहला इनक्वालिटी जो बनेगा हमारे लिए वो ये वाली चीज़ बनेगी, तो माइनस का seventeen by six less than three minus four x upon में सिक्स, और दूसरी वाली ये वाली बन जाएगी भाई, तो लिख देता हूँ थ्री माइनस का फोर एक्स अपॉन में सिक्स लेस देन टू, ठीक है, ओके। अब हमें बताना है कि यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आएगी। अगर जब कभी फ्रैक्शन वगैरह में नंबर देखने को मिले तो सबसे पहला काम होगा आपका कि जो डिनोमिनेटर्स में है उन नंबर को गायब करो। सॉल्व करने के लिए कुछ तरीके होते हैं, ठीक है ना। तो ये जो डिनोमिनेटर वाले नंबर है उनको आप गायब कर दे भाई। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे अलग अलग नंबर होता तो आप क्या करते पता है, उन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते, नहीं तो एलसीएम ले लेते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फिर उस नंबर से मल्टीप्लाई करते। फिलहाल अगर मैं इन दोनों का एलसीएम लूंगा सिक्स ही आएगा, तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूंगा दोनों साइड, तो ये दोनों कट जाएंगे। अपना टारगेट होता है नीचे वाले को उड़ा दूंगा और कुछ नहीं, तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूंगा, माइनस का माइनस का सेवनटीन बाई सिक्स को मल्टीप्लाई कर दिया सिक्स से, लेस देन थ्री माइनस का फोर एक्स अपॉन में सिक्स को भी मल्टीप्लाई कर दिया सिक्स से, दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया सिक्स से। अब आपको पता है यहाँ पे सिक्स से सिक्स उड़ा जाएगा, यहाँ पे भी सिक्स से सिक्स उड़ा जाएगा, बचा यहाँ पे माइनस का seventeen less than three minus का फोर एक्स। यहाँ से हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। यहाँ से क्या करना है, हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो चलो भाई एक्स की वैल्यू निकालते हैं। एक्स को ऐसे छोड़ते थ्री सब्ट्रैक्ट कर देते दोनों तरफ, तो ये हो जाएगा माइनस का सेवनटीन माइनस का three less than equal to नहीं है भाई, ये हो जाएगा थ्री माइनस का फोर एक्स माइनस का थ्री, दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट कर दिया तो इसका बेनिफिट क्या मिला, इधर से ये गायब हो गया, सिर्फ वेरिएबल वाला बचेगा माइनस का फोर एक्स, और इधर आपके पास माइनस का ट्वेंटी हो गया। अब क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है तो हम क्या कर सकते हैं, है ना, क्या करेंगे, माइनस के फोर से डिवाइड कर देंगे दोनों तरफ, तो इससे क्या बेनिफिट मिलेगा हमें, यहाँ से सिर्फ x बच जाएगा और कुछ नहीं। अच्छा, जब भी हमने नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करा तो ये जो साइन है वो आपके पास रिवर्स हो जाएगी, मतलब अब ये ऐसे लिखी जाएगी। तो यहाँ तो पाँच बचा भाई काटा पीटी करके, यहाँ पे x बचा, तो x की वैल्यू पाँच से छोटी है या फिर पाँच बड़ी है x से, आप जो कहना चाहें वो कह सकते हैं। आइए दूसरे वाले इनक्वालिटी को भी सॉल्व करते हैं थोड़ा सा। ओके, इसको आप सॉल्व करेंगे तो फिर से सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए इधर भी, और सिक्स से ही मल्टीप्लाई कर दीजिए इधर भी, इधर से इधर कट जाएगा, इधर बच जाएगा three minus four x less than equal to, इधर बन जाएगा बारह। आप थ्री सब्ट्रैक्ट करते हैं दोनों तरफ तो ये बना लेगा ट्वेल्व माइनस थ्री, इधर से ये उड़ जाएगा और इधर माइनस कर देंगे, तो अगर ऐसे लिखना चाहें माइनस का थ्री तो ऐसे लिख सकते हैं, जैसे कि ये वाली चीज़ पहले से थी आपके पास, जैसे ये वाली चीज़ पहले से थी तो माइनस थ्री इधर भी कर दिया, माइनस थ्री इधर भी, तो इससे उड़ा सकते हैं आप, माइनस का four s less than equal to, इधर क्या बच जाएगा आपके पास, नाइन बच जाएगा। अब आप क्या करें, दोनों तरफ को माइनस फोर से डिवाइड कर दें तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी एक्स, चलो डिवाइड कर देते हैं, ये आ जाएगी एक्स और ये रिवर्स हो जाएगी तो ये कुछ इधर नज़ारे दिखाएगी, इससे इसको डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा माइनस का कितना आ जाएगा टू पॉइंट टू फाइव, जहाँ तक मुझे आइडिया है टू पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, ठीक है ना, तो देख लीजिएगा। अब हमारे पास यहाँ पे आता है कुछ इस तरह की चीज़ें, आप चाहें फ्रैक्शन में भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, x की वैल्यू मुंह किसका खुला हुआ x की तरफ, इसका, तो इधर आ जाएगा ऐसे और ये आ जाएगा माइनस का टू पॉइंट टू फाइव, फिर इधर से आ जाएगा आपके पास ग्रेटर देन, अच्छा पाँच बड़ा है तो इधर खुलेगा मुंह, तो ये x को हमने बीच में रखकर हमेशा मैक्सिमम टाइम इसी टाइप से चीज़ें आपके पास देखने को मिलते हैं। यहाँ पे कंडीशन गिवन होंगे कि क्या है, x belong कर रहा है होल नंबर से और हमें सॉल्यूशन सेट निकालना है और ग्राफ में भी रिप्रेजेंट करना है, मतलब नंबर लाइन पे। तो ध्यान से समझिएगा, होल नंबर तो इन दोनों के बीच का पहले रिप्रेजेंट करता हूँ तो होल नंबर सेट आपको तुरंत पता चल जाएगा। होल नंबर इनके बीच का पता कीजिए भाई क्या क्या आएगा, माइनस टू पॉइंट टू फाइव से ग्रेटर वैल्यूज हैं आपके पास, तो क्या क्या आएंगे होल नंबर। होल नंबर वो नंबर होते हैं जो जीरो से स्टार्ट होते हैं और पॉजिटिव के साइड जाते हैं, ठीक है ना। तो minus two point five, two point two five तो नेगेटिव नंबर है, उससे बड़ा नंबर माइनस वन, उससे बड़ा नंबर जीरो, तो जीरो आ जाएगा, फिर आपके पास वन आ जाएगा, फिर टू आ जाएगा, फिर थ्री आ जाएगा और फिर फोर आ जाएगा। फाइव में इक्वालिटी का साइन नहीं है तो हम उसे नहीं लेंगे, ये बस इसी को आपको रिप्रेजेंट करना है और कुछ नहीं, ठीक है ना, सिर्फ आपको इसी को रिप्रेजेंट करना है। तो ये हो गया मेरे पास जीरो, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, ये हो गया सिक्स एंड सो ऑन। आप इधर दिखा सकते हैं, खैर इसकी ज़रूरत जो है वो नहीं पड़ेगी। तो आप क्या करेंगे, हमें जीरो दिखाना है तो ऐसे करके डार्क कर देंगे, वन दिखाना है डार्क कर देंगे, टू दिखाना है डार्क कर देंगे, थ्री दिखाना है डार्क कर देंगे, फोर दिखाना है डार्क कर देंगे। वाई दिस, क्योंकि हमें इनके बीच के नंबर्स नहीं चाहिए, रियल नंबर्स नहीं बोला है, तो सिर्फ इतना ही इसी तरह से डार्क करना है, बस हो गया रिप्रेजेंटेशन। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। आइए, ये भी इस टाइप का भी क्वेश्चन शायद पूछा जा सकता है, लेकिन जो पिछला वाला क्वेश्चन था वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक था, ठीक है। अब इसमें कहते हैं कि P is the solution set of this, इस वाले इक्वेशन का, और Q is the solution set of this, इस वाले इक्वेशन का। हमसे बोलता है x जो बिलोंग कर रहा है वो नेचुरल नंबर से, तो आप मुझे बताइए P intersection Q क्या होगा। इंटरसेक्शन, इस वाले सिंबल को हम कहते हैं इंटरसेक्शन, और इंटरसेक्शन का मतलब होता है कॉमन पॉइंट, कि दोनों के बीच में क्या कॉमन है। आई ना बात समझ में? तो बस हमें कॉमन चीजें देख लेनी है और कुछ नहीं। तो सबसे पहले आपका काम है कि इस वाले को सॉल्व कर लें, फिर आपका काम है कि इस वाले को सॉल्व कर लें, और दोनों को अलग-अलग नेचुरल नंबर से बिलोंग करवा रखा है इन्होंने, देखिए। तो आप क्या करेंगे, सेट बना देंगे, सॉल्यूशन सेट बना देंगे, और उस सॉल्यूशन सेट में हम देख लेंगे कि दोनों में क्या मिल रहा है, उसको हम नया सेट बना देंगे तो वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो पहला वाला ले लेता हूं मैं, एट एक्स माइनस का one greater than five x plus का टू। क्या करता हूं मैं, फाइव एक्स दोनों तरफ सब्ट्रैक्ट कर देता हूं, तो ये आ जाएगा एट एक्स माइनस का वन माइनस का five x greater than five x plus का टू माइनस का फाइव एक्स। इससे इधर से ये उड़ जाएगा, इसको इसको माइनस करूंगा थ्री एक्स माइनस का वन ग्रेटर देन टू, यहाँ से प्लस वन कर दिया दोनों तरफ, तो ये हो जाएगा three x minus one plus one greater than two plus one, ठीक है। उसके बाद क्या कीजिए, सॉल्व कर दीजिए, तो इससे ये उड़ जाएगा, यहाँ बचेगा three x greater than three बचेगा, थ्री से दोनों तरफ को डिवाइड कर दीजिए, आपके पास बचेगा x is greater than one. तो ये पहली कंडीशन बन गई, ठीक है ना, ग्रेटर देन वन। तो इसका सॉल्यूशन सेट क्या आएगा भाई, इसका सॉल्यूशन सेट क्या आएगा, इस घर में इसका सॉल्यूशन सेट लिखता हूँ पी का, तो ग्रेटर देन वन का मतलब वो टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा, और रुकेगा ही नहीं, तो डॉट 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 लगा लेंगे। तो एक ऐसा सेट है जो पहले वाले पी वाले को इंडिकेट कर रहा है, उसके सॉल्यूशन सेट को इंडिकेट कर रहा है, राइट। चलिए अब हम दूसरे की बात करते हैं, अब हम दूसरे की बात करते हैं। यहाँ पे ये रहा मेरे पास, ये रहा, यहाँ पे अगर आप देखें तो ये लिखा हुआ है आपके पास सेवन एक्स माइनस का two greater than equal to three bracket x plus का सिक्स। चलो पहले इसको मल्टीप्लाई कर दो, ज़्यादा इजी लगेगा। Seven x minus two greater than equal to ये आ जाएगा थ्री एक्स प्लस का एटीन, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वेरिएबल को एक साइड करने के लिए थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट कर दीजिए दोनों तरफ, तो इधर क्या बच जाएगा, फोर एक्स बच जाएगा माइनस का टू, और इधर से ये गायब हो जाएगा तो इधर बचेगा एटीन, सिंपल। चलिए ये आ जाएगा मेरे पास, दोनों तरफ से टू सब ऐड कर दीजिए तो इधर गायब हो जाएगा क्योंकि प्लस टू करेंगे, और इधर प्लस टू करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा फोर से डिवाइड कर दीजिए दोनों तरफ तो इधर एक्स बच जाएगा और इधर आपके पास फाइव। अब तो आपको समझ में आ रहा होगा मेरे हिसाब से, है ना। तो यहाँ से बोला एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू कितना है, फाइव है। तो अगर मैं क्यू का जो सॉल्यूशन सेट बनाऊंगा, क्यू का जो सॉल्यूशन सेट बनाऊंगा वो पाँच तो होगा ही होगा, छः भी होगा, सात भी होगा, आठ भी होगा, नौ भी होगा, सो ऑन भी होगा। आई ना बात समझ में। तो अब ये तो कंडीशन हो गई दोनों की। अब दोनों में से हमें क्या करना है, कॉमन पोर्शन देख लेना है। तो क्या क्या मैच हो रहे हैं दोनों में, अगर आप नोटिस करें तो P intersection Q क्या आएगा, दोनों में क्या मैच हो रहे हैं, पाँच छः से आगे सारे, पाँच छः से आगे सारे, तो लिख देंगे पाँच छः सात आठ नौ दस dot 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 dot, या फिर set Q is the common portion, पूरा सेट क्यू क्या आपके पास कॉमन पोर्शन है। तो बस ये आपको इस क्वेश्चन में बताना था। वैसे तो इस चैप्टर में से आ, कुछ इसी टाइप के जो क्वेश्चन है आपसे पूछे जाएंगे, बट मे बी इस टाइप का भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जा सकता है कि जिसमें आपको आ, पहले ये इन इक्वेशन बनानी पड़ जाए, उसके बाद आपको उसे सॉल्व करना है, ठीक है ना। तो कोई नहीं, ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इजी होते हैं, बस थोड़ा सा इसमें अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत होता है, लॉजिकली हमें सोचना पड़ता है और कुछ नहीं, ठीक है ना। जो क्वेश्चन में कहा गया है वही हमें करना होता है और ज़्यादा कुछ खास नहीं। तो इसमें कहता है कि John needs a minimum of 360 marks, कम से कम जॉन को 360 मार्क्स चाहिए इन फोर टेस्ट, चार टेस्ट में, इन अ मैथमेटिक्स कोर्स। तो मैथमेटिक्स का कोर्स था, 360 नंबर कम से कम, that is your minimum at least, वो कहानी कह रहा है। अब to obtain the grade A, अगर उनको ग्रेड ए ऑब्टेन करना है तो ये काम करना पड़ेगा। कहते हैं कि ऑन his first three test, उसके थ्री टेस्ट में आए नंबर 88, 96 एंड 79 मार्क्स। उसके बाद हमसे कहता है what should his score be in the fourth test so that he can make a make an A grade. तो ए ग्रेड लाने के लिए चौथे वाले सब्जेक्ट में कितना लाना पड़ेगा, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे कहा है तीन में, तीन में जो आपके पास मार्क्स है वो कुछ इस तरह से है, और चौथे वाले का मार्क्स हमसे पूछा है तो हम उसे एक्स नहीं ले लें। तो अब कहता है ये जो टोटल मार्क्स है वो मिनिमम 360 होने चाहिए, 360 से ग्रेटर भी हो सकता है, होना चाहिए, ठीक है ना। तो 360 तो ठीक है, अब इनक्वालिटी का साइन लगाना सीखिए और वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इधर लगेगी, क्योंकि ये तो 360 तो मिनिमम है, तो ये ग्रेटर होना चाहिए, और मिनिमम मतलब 360 भी हो तो पास है, ग्रेड ए आ जाएगा। ये कहानी है। अब इनको ऐड कर दीजिए, नौ छः पंद्रह और आठ तेईस के तीन बच गए दो, सात दो नौ, नौ अठारह और आठ छब्बीस, two hundred sixty three plus x greater than three hundred sixty. यहाँ से बस एक्स की वैल्यू निकालनी है और कुछ नहीं। दोनों तरफ 260 सब्ट्रैक्ट कर दिए, इधर एक्स बचेगा और इधर 360 में से माइनस हो जाएगा 263, 360 में से, और यहाँ से आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे कितना बन जाएगा, 10 में से 3 जाएगा 7, 15 में 6 जाएगा 9, इधर 0, तो 97 बच गया। तो जॉन को मिनिमम 97 मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे फोर्थ टेस्ट में, तब जाकर उसे जो वो ग्रेड ए जो है वो मिलेगा। आई ना बात समझ में? कोई डाउट तो नहीं भाई? अगर कोई डाउट है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप लोगों को क्या करना है, seven four two eight five two five six six nine इस व्हाट्सएप नंबर पे अपने डाउट्स को सेंड कर देना है। आप लोगों को प्रॉपर वीडियो सॉल्यूशन जो है वो मिल जाएगा। और अगर आप लोगों को लगता है कि नीड पर्सनल क्लास, तो उसके लिए भी आप क्वेरी कर सकते हैं। चलिए, तो ये कहानी थी आप लोगों के लीनियर इनइक्वेशन चैप्टर के क्वेश्चंस की और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। आपको बता दिया 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन इसमें से फिक्स है, वो आएगा ही आएगा, और इसी टाइप में से कोई सा एक क्वेश्चन आपके पास देखने को मिलेगा, इस बात की गारंटी है। ठीक है, तो चलिए उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जितनी भी चीज़ें आप लोगों को बताई गई थी सभी चीज़ें समझ में आ गई हैं। और अगर ऐसा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अगर आप इस चैनल पर एक नए स्टूडेंट तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।